दोस्तों यहां से सब्सक्राइब कीजिए गुर्मेंट जोब्स ग्यान चैनल को और साथ में बेल आइकन भी दबाले हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए एलो दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल गोवर्मेंट जोब्स क्यान पर एक बार फिर से हम बात करने वाले है बैंक बर्दियों के बारे में तीन बैंकों में अलग-अलग बर्दिया निकली है State Bank of India में, Bank of Broda में, South Indian Bank में तीनों बैंकों में अलग-अलग vacancies निकली है SBI में Deputy Manager के पद खाली है और Bank of Broda में S.O. के पद खाली है South Indian Bank में PO के पद खाली है S.O. Post के लिए अधिके Specialist Officer के लिए 51,490 तक सेल्दी दी जाएगी Probational Officer यानि के PO के लिए 42,020 तक सेल्दी दी जाएगी Deputy Manager के लिए 45,950 तक सेल्दी दी जाएगी सभी के लिए 900 से ज़्यादा vacancies जिसमें निकली है 10, 12, Graduate, LLB, MBA, CAI, ICWA Pass एपलाई कर सकते है All India के Male और Female इन बर्तियों पर एपलाई कर सकते है जो Candidate Bank में नोकरी करने की चाहर रखते हैं उनके लिए सुनायरा अवसर है, बड़ी बर्तिया निकली है इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि क्या इनकी age limit है कैसे इसमें selection होगा कैसे इनकी official notification की PDF डाउनलोड कर सकते हो और कैसे simply staff wise इन बर्तियों पर apply online कर सकते हो सभी पर online तरीके से आप इन पर apply कर सकते हो दोस्तों पूरी जानकारी हिंदी में देखने के लिए बने रही है हमारे साथ इस वीडियो में अंतक तो चलिए दोस्तों बिना कोई वक्त को है शुरू करते हैं इन बर्तियों की पूरी जानकारी बैंक ओ बडोदा साउथ इंडियन बैंक और स्टेट बैंक ओप इंडिया में online application समगाए गए है 900 से ज्यादा वैकेंसी इसमें निकली है इसके बाद यहाँ पर आप organization देख सकते हो बैंक ओप बडोदा है साउथ इंडियन बैंक है स्टेट बैंक ओप इंडिया इन organization में बढ़तिया निकली है specialist officer SO के लिए 913 वैकेंसी है और probationary officer इसके लिए डिकलेर नहीं की गई है deputy manager के लिए 49 वैकेंसी है total 900 से ज्यादा वैकेंसी है और deputy manager की CA पास apply कर सकते है age की बात की जाए तो specialist officer के लिए 28 से 35 वर्स है और 21 से 30 वर्स है अलग-अलग discipline में probationary officer के लिए देख सकते हो 25 वर्स maximum आयू सीमा है deputy manager के लिए 21 से 35 वर्स आयू सीमा है उसके बाद यहाँ पर आप sales देख सकते हो specialist officer के लिए 21,490 वर्स अलग-अलग पोस्ट के लिए दी जाएगी probationary officer के लिए देख सकते हो 3,700 से 42,020 तक sales दी दी जाएगी deputy manager के लिए 31,705 से 45,950 वर्स दी जाएगी उसके बाद यहाँ पर आप fees देख सकते हो अलग-अलग पोस्ट के लिए आपर category वाइज फीस दी गई है general या OBC के लिए 600 रुपे है SO post के लिए SCST PWD के लिए 100 रुपे है उसके बाद PO post के लिए देख सकते हो general OBC के लिए 800 रुपे है SCST EX Service Man के लिए 200 रुपे फीस है डिप्टी मैनेजरी पोस्ट के लिए आपर general या OBC के लिए 600 रुपे है SCST post के लिए यहाँ पर 100 रुपे है उसके बाद सेलेक्शन की बात की जाए तो return test और interview के माध्यम से होगा website तीनों के लिए अलग-अलग दी गई है bankobododa.com और southindianbank.com और sbi.co.in अलग-अलग portal है सभी के online apply कर सकते हो apply करने के लिए आपको इनकी official website पर visit करना होगा और वही से online करना होगा job location All India में है कहीं से भी आप इस बढ़ती पर apply कर सकते हो date की बात की जाए तो specialist officer के लिए सबसे पहले starting date देख लेते हैं पांच 12.2020 तो जार अरहा यादि के 5-12.2018 है और last date apply online करने की 26.2020 तो जार अरहा एकजाम डेट अभी dallas cur今 हुए है उसके बाद p.o. coast के लिए देख सकते हो starting date apply online करने की 10.2020 तो जार अरहा last date apply online करने की 16.2020 है exam date 29.12.2021 तो जारहा exam date 27 January 2019 उसके बाद दोस्तों आपको हमारी website का link नीचे description में मिल जाएगा और इस page पर पहुँचने के बाद यहाँ पर important links का section दिया गया है SO post के लिए यहाँ से notification डाउनलोड कर सकते हो और apply online भी यहीं से कर सकते हो उसके बाद PO post के लिए आपर देख सकते हो notification का link दिया हुआ है और apply online का link भी यहाँ पर दिया हुआ है इनकी PDF डाउनलोड करना बहुत ही जरूरी है इनको पढ़ने से आपके सभी स्वाल और डाउट किलियर हो जाएंगे मैनेजर के लिए आपर देख सकते हो तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही I hope यह वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो इसे like और share जरूर करे